Shivani Kumari ने बाहर आकर इंटरव्यू दिया है, मीडिया को मिली है, क्या बोला है शिवानी कुमारी? काफ़ी ज़्यादा सैड नज़र आ रही थी। जी हाँ, बिग बॉस के घर से वो बाहर आ चुकी है, सैड नज़र आ रही थी। जैसे ही मीडिया के सामने आती है, जैसे ही उनके सवाल सुनती है तो वो खुश नज़र आती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वो बोल रही है कि भैया मुझे लग रहा था कि शायद मुझे उतनी सपोर्ट नहीं मिल रही होगी, लेकिन जिस तरह से बाहर मुझे सपोर्ट मिल रही है, हर कोई मुझे यहाँ पर Winner देख रहा है, असली Winner देख रहा है, तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई हूँ। जी हाँ, क्या क्या उसने बोला है, टॉप थ्री के नाम बताए हैं, सबका खुलासा किया है, बिग बॉस को एक्सपोज किया है और इसके साथ Winner का नाम भी बता दिया है। चलिए मैं आपको बताता हूँ उसने क्या क्या बोला है। और गाइस देखो, मेरे हिसाब से ये बिल्कुल अनफेयर हुआ है। साई केतन, कृतिका जैसों को आप रख रहे हो और यहाँ पर शिवानी को बाहर कर रहे हो, तो यहाँ पर ये लड़की डिजर्व करती ही नहीं थी बाहर जाना, टॉप फाइव में जाना डिजर्व करती थी। जिस तरह से ये खेली है, जिस तरह से तुम्हें टीआरपी ला कर दी है। बिग बॉस फिक्शन शो है, मैं इसको रियलिटी शो नहीं मानता अब, क्योंकि यहाँ पर जब जनता की नहीं सुनी जा रही है, अपने हिसाब से तुम अविक्शन कर रहे हो। अरे बिग बॉस तो जनता को देख लेता ना कि भैया जनता जिस तरह से सपोर्ट कर रही है, शिवानी को बाहर नहीं करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर देखो अब क्या कह सकते हैं। और गाइज आपको Winner तक की सारी अपडेट मिलेगी, आप गाइज हमें फॉलो कर ले, यानी आपने इंस्टा पे जाकर फॉलो कर लेना है, जो भी Winner बनेगा मैं सबसे पहले आपको अपडेट बताऊंगा। अच्छा, यहाँ पर शिवानी से पहला सवाल पूछा जाता है, आपको क्या लग रहा था आप इतनी जल्दी घर से आउट हो जाएंगी? तो शिवानी बोलती है बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, जिस तरह से हमें घर से बेघर किया गया है हम सोचे नहीं थे इतनी जल्दी बिग बॉस हमारे साथ ऐसा करेंगे। हम Winner बनकर बिग बॉस ट्रॉफी लेकर बाहर आना चाहते थे, लेकिन बिग बॉस जैसो चाहो वो ही होता, लेकिन मैं यहाँ तक पहुंची, मेरे लिए वो ही बहुत बड़ी बात है। जी आप बिल्कुल बड़ी बात है। और well played Shivani, well played. जिस तरह से आपने खेला है शिवानी, आप बहुत अच्छे से खेली हो और मेरे हिसाब से इस तरह के कंटेस्टेंट टॉप थ्री में जाना डिजर्व करते हैं। लेकिन वो मुझे पता है कि आपको धोखे से निकाला गया है, क्योंकि कृतिका का क्या काम है, साई केतन का क्या काम है, उनसे तो कहीं गुना बेटर आप खेल रहे थे। यहाँ पर नेजी को आगे लेकर जाने की कोशिश की गई है और नेजी को टॉप फाइव में लेकर जाने की कोशिश की गई है, क्योंकि आपको पता है विशाल का भी एलिमिनेशन हो चुका है। तो उनसे जो दूसरा सवाल पूछा जाता है वो मैं आपको बताता हूं। सना मकबूल ने जिस तरह से आपको एंड मोमेंट पर बाहर किया, आपके खिलाफ जाकर क्या बोलेंगे? जी हाँ, मैं हमेशा उनके साथ खड़ी रही, हमें अच्छो नहीं लगो। जिस तरह से घर से बेघर के टाइम सना मकबूल ने हमें बाहर किया है, हम खुद हैरान थे कि हम जिसके साथ उठते बैठते वो ऐसे कैसे कर सकता है। और इसी बात पर हमें घर में बहुत रोना आ रहा था कि दोस्त की ज़रूरत बिल्कुल लास्ट में थी, लेकिन दोस्त तब साथ नहीं दे पा रहे थे जब उनकी ज़रूरत थी। अब यहाँ पर गाइज मैं आपको बताऊं तो शिवानी है, पिछले दो तीन दिनों से वो बहुत ज़्यादा रो रही थी, क्योंकि जिस तरह से इनके साथ घर में हो रहा था, बिल्कुल आप कह सकते हैं कि गलत तरीके से इनको निकाला गया है, है ना।
गलत चीज़ें करके निकाला गया है कि जो दोस्त बिग बॉस को कंटेंट देते रहे उन्हीं दोस्तों के साथ लड़वा कर बाहर किया गया है। और शिवानी भी वही बोलती हुई नजर आ रही थी कि भैया जब दोस्तों की ज़रूरत थी, जो दोस्त हमने बनाए हमें सेव करने के लिए, उन्हीं दोस्तों ने हमें नॉमिनेट किया। ये बिग बॉस की बड़ी चाल थी और उसमें हमें फंसाकर बाहर किया, क्योंकि इनको पता था कि भैया दूसरा ग्रुप कहीं ना कहीं कितना भी जोर लगा ले हमें वो बाहर नहीं कर सकता, और यहाँ पर इन्होंने अपने ही दोस्तों को फंसाकर अपने दोस्तों से बाहर करवाया है। इनसे तीसरा सवाल पूछा जाता है, विशाल कटारिया के साथ आपका जो लास्ट में टास्क हुआ उसमें आप इमोशनल हो गई थी। जी हाँ, हम बहुत रोए क्योंकि पूरा सीजन हम चारों ने मिलकर हंसते खेलते निकाला है और बिग बॉस ने उन्हें दोस्तों में एलिमिनेशन का डर पैदा कर दिया कि हम तीनों में से कोई जाएगा। हम अपने दोस्तों के खिलाफ बोलना और लड़ना था, ये देखकर मैं अंदर ही अंदर बहुत दुखी थी। मुझसे वो सब टास्क नहीं हो पा रहा था, लेकिन हम हमें हमने कैसे भी उसको पूरा किया है। तो ये चीज़ है, शिवानी बोलती हुई नज़र आती है कि भैया वो है बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गई थी जब ये चीज़ें हो रही थी। और मैं आपको बताऊं तो सच्चे दिल का जो मुझे लगा है वो शिवानी कुमारी लगी है, क्योंकि जिस तरह से वो अंदर खेली है, जिस तरह से उसने अपनी रियलिटी रखी है, शायद ही किसी ने रखी होगी। काफ़ी लोगों ने अपनी रियलिटी है, रियल पर्सनैलिटी है वो छुपाई है मेरे हिसाब से, लेकिन शिवानी है जैसी वो थी, उसको डांटा भी गया कि ये बदतमीज है, इसको बोलने की अकल नहीं है। अरे भैया जैसे वो बाहर थी वैसे उसने खुद को अंदर रखा, ठीक है, वो चाहती तो छुपा सकती थी, लेकिन बाद में एंड में उसको इतना दबाया गया कि उसको ये चीज़ें छुपानी पड़ी, क्योंकि बिग बॉस सब देख रहे थे कि अगर ये लड़की ऐसी रहेगी तो ये विनर बन जाएगी और भैया तगड़ा हंगामा हो जाएगा। तो उन्होंने रवि किशन को बुलाकर भैया डाउन किया शिवानी को, पूरी चाल खेली, उसके बाद नॉमिनेशन में डालकर बाहर निकाला है। तो बिग बॉस कभी भी यहाँ पर शिवानी का आ, साथ नहीं दे रहे थे, शिवानी को आगे नहीं लेके जाना चाहते थे, क्योंकि उनको पता था कि विनर में आगे बड़ा पंगा पड़ सकता है। शिवानी से अगला क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपकी कृतिका से जो लड़ाई होती है, खुजली को लेकर जो आप किचन में खड़ी थी कि खुजली आपने की है, उस पर आप क्या बोलेंगी? तो यहाँ पर शिवानी बोलती है बिल्कुल उसने गलत बोला है। हाँ वो चीज़ें हो जाती है कि हाथ इधर उधर चला जाता है, लेकिन मैंने हाथ धोए थे, लेकिन उसको मौका चाहिए था मुझसे लड़ाई करने का और उसने मुझसे लड़ाई की, जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा। तो ये चीज़ें हैं, देखो आप देखते आ रहे हो कि कृतिका ने लड़ाई की थी, जबकि कृतिका भी ऐसी चीज़ें करती हुई कि भैया सब्जी सामने पड़ी है उसको चख कर फिर वही चम्मच अंदर डाल दिया, ऐसी कृतिका ने भी की है। तो ये बड़ी बड़ी बात है कि मैं तो नहाकर धोकर करती हूँ, बाहर आएगी तो देखेगी कि भैया मैंने तो अंदर से शिवानी से भी बड़े बड़े कांड किए हैं। उनसे अगला सवाल पूछा जाता है, शिवानी आपको अरमान कृतिका ने चुगलीखोर बोला और बदतमीज बोला, इस पर आपका क्या बोलना है? तो शिवानी बोलती है हाँ इन सब ने हमें टारगेट किया, लेकिन मैंने भैया भाभी को हमेशा अच्छे से देखा है, आ, हमने कभी उनको बुरा नहीं बोला। भैया भाभी अंदर हमें पता है गेम के लिए कर रही हैं और इसलिए हमें लगता बाद में दोस्ती बनती दिख रही थी। हाँ, लेकिन कल फिर उन्होंने कुछ ऐसे वर्ड हमें बोले जिससे हमें बुरा लगा और हमें नहीं लगता शो के बाद हमारी उनसे बनेगी, लेकिन घर में हम अकेले इजी टारगेट सबके लिए थे, इसलिए सबने हमें टारगेट किया। ये बात शिवानी आपने सच बोली है। सबको लगता था कि शिवानी लड़ती नहीं है, शिवानी हम हमें कुछ नहीं बोलेगी, तो उसको इजी टारगेट करो, इसी के साथ लड़ाई झगड़े करो, क्योंकि बड़ों के साथ कौन कर सकता था ना। यहाँ पर सना मकबूल के साथ अरमान नहीं करता था, कृतिका नहीं करती थी, क्योंकि वहाँ पर सीधे सीधे जवाब आते हैं बड़े बड़े। तो यहाँ पर इसलिए शिवानी को टारगेट किया गया और ये शिवानी सही बोल रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं शिवानी को टारगेट करके घर वालों ने बाहर किया है। अगला सवाल उनसे पूछा जाता है, रणवीर जी से अब आपकी अच्छी दोस्ती हो गई थी, जबकि रणवीर जी से स्टार्ट में आपका अच्छे से नहीं चल रहा था। तो यहाँ पर वो बोलती है, जी हाँ, रणवीर भैया और मेरी स्टार्टिंग में बहुत बहस होती थी, वो चिढ़ जाते थे हमसे। आ, हमने बोला भी कि हम जिस तरह एरिया से आते हैं वहाँ बोलने का तरीका ही ऐसा है, हम बदतमीजी से बात नहीं करते, बात ही ऐसे करते हैं, यही तरीका है। लेकिन कोई समझ नहीं पा रहा था और एंड में सबको समझ आया, रणवीर भैया से मेरी एंड में अच्छे से बनी और वो और हम अब बाहर मिलेंगे। जी हाँ, रणवीर है वो अपने जब बाहर जाती है शिवानी तो वो रोते हुए भी नज़र आते हैं। तो रणवीर है वो अपनी बेटी की तरह यहाँ पर अब शिवानी को ट्रीट कर रहे थे और उन्हें समझ आ गया था कि यार दिल की अच्छी लड़की है, दिल की बुरी लड़की नहीं है। और उसने वादा भी किया था कि मैं बाहर आकर शिवानी तुमसे ज़रूर मिलूंगा और शायद वो सबसे ज़्यादा अगर मिस करेंगे तो वो शिवानी को करेंगे, क्योंकि शिवानी है उसकी नोक झोंक रणवीर के साथ होती रहती थी। मुझे लगता है यहाँ पर रणवीर है शिवानी को बहुत मिस करने वाले हैं। अगला सवाल उनसे पूछा जाता है, शिवानी नेजी के साथ आपका एक लफड़ा रहा है, आप दोनों ने एक दूसरे को हमेशा नॉमिनेट किया है। हाँ, ये बात तो है, नेजी भाई को बाकी किसी से लड़ना नहीं था और हमें वो नॉमिनेट करके बच जाते थे, क्योंकि उनको हम इजी टारगेट लगते थे। नेजी भाई को पता था शिवानी कुछ नहीं बोलेगी और बिना रीज़न वो हमें नॉमिनेट कर देते थे। बाकी किसी को करते तो वो अनसेफ हो जाते, तो वो सेफ गेम खेल रहे हैं। अब मेरे आने के बाद देखते कैसे खेलते हैं वो। बिल्कुल सही बात बोली है, नेजी है सबके साथ बना के रख रहा है क्योंकि उसको सेफ गेम खेलना है। और ये बात है वो पहले भी बोल चुका है कि भैया सबके साथ बना के रखो, अच्छे से चलो। तो यहाँ पर नेजी है वो शिवानी को इसलिए करता था क्योंकि और किसी को करेगा तो वो फंस जाएगा, वो नॉमिनेशन में आ जाएगा, तो इसलिए वो अभी तक नॉमिनेशन से बचा रहा क्योंकि वो शिवानी के पीछे पड़ा रहा और अकेले शिवानी के करने से कुछ नहीं होता। तो यहाँ पर शिवानी ने सही बोला है कि वो सेफ गेम खेल रहा है और कहीं ना कहीं शिवानी को उसने इजी टारगेट किया, इसलिए शिवानी को करता रहा।
यहाँ पर उनसे अगला सवाल पूछा जाता है कि आपके हिसाब से टॉप थ्री कौन है, तो वो बोलती हैं हम टॉप थ्री में जाना डिजर्व करते थे और ट्रॉफी लाना डिजर्व करते थे। बिल्कुल करते थे, आप टॉप थ्री में भी जाना और ट्रॉफी लाना। मैं स्टार्टिंग से बोल रहा था कि अगर कोई विनर बनना चाहिए वो शिवानी बननी चाहिए, क्योंकि जिस तरह से उसने स्टार्टिंग में गेम दिखाया बहुत अच्छा था, इंटरटेन किया, उसकी वजह से लाखों करोड़ों लोग देख रहे थे और उसकी वजह से अब शो नहीं भी देख रहे हैं, लोगों ने अनइंस्टॉल कर दिया जियो सिनेमा को, तो डिजर्व करती थी टॉप थ्री में जाना। और हमारे हिसाब से सना मकबूल, रणवीर भैया और कटारिया भाई टॉप थ्री में है। ये शिवानी का कहना है कि सना मकबूल जाएगी। देखो सना मकबूल का भी नाम ले रही है शिवानी, अपनी तरफ से उसको बहन मानती है और मानती रहेगी। और यहाँ पर रणवीर का भी वो नाम ले रही है, कटारिया का भी नाम ले रही है। उनसे लास्ट सवाल पूछा जाता है, शिवानी विनर भी बता दीजिए, तो वो बोलती है देखो हम बाहर आए, जनता सब बोल रही आप ही विनर है, हंसकर बोलती है कि जनता पूरी बोल रही है हमारी जो विनर है वो है शिवानी कुमारी, लेकिन मैं बोलूँगी कि कटारिया भाई विनर बने। लो भैया, कटारिया को विनर बनाने के लिए शिवानी कुमारी ने बोल दिया है और शिवानी कुमारी बहुत खुश थी क्योंकि बाहर आई तो इतना सारा प्यार देखकर वो खुश हुई है और जनता बहुत ज़्यादा उसको सपोर्ट कर रही है, जनता का मानना है और सबका मानना है, जो उसके खिलाफ भी है वो भी मानते हैं कि शिवानी टॉप थ्री में थी, टॉप फाइव में थी, लेकिन यहाँ पर उसको लेकर ही नहीं गई जानबूझकर, उसके साथ गलत किया है। तो इस पर गाइज आप क्या बोलोगे, शिवानी ने जो जो बातें की है लिख डालिए, अपना रिव्यू दे दीजिए। और इसके साथ गाइज आप इंस्टा पे फॉलो कर ले क्योंकि हम लगातार वहां पर अपडेट दे रहे हैं। मिलते हैं कुछ ही देर में। और मेरे हिसाब से गलत हुआ है और शिवानी बहुत अच्छा खेल के आई है, वेल प्लेड शिवानी। और शायद ही ऐसा कोई कंटेस्टेंट आएगा बिग बॉस के घर में जो इतनी ज़्यादा रियलिटी अपनी रख पाएगा। मिलते हैं कुछ ही देर में।